हेलो बच्चों, आज हम र रेफ की मात्रा के बारे में पढ़ेंगे। रेफ की मा, रेफ की मात्रा जो होती है किसी भी वर्ण में इस तरह से ऊपर की तरफ़ लगती है, ठीक है? और इसको हम आधा र के रूप में बोलते हैं। इसकी ध्वनि पूरी नहीं होती, आधे र के रूप में होती है। तो ये जो वर्ण है ये हमेशा अपने से दूसरे वाले पूरे व्यंजन के ऊपर लगाया जाते हैं, ये वाली जो मात्रा होती है। इससे बनने वाले शब्दों को हम पढ़ना सीखते हैं, जैसे स, र, प, सर्प। अब इसको हम सरप नहीं बोलेंगे क्योंकि ये आधे र के रूप में होती है। सर प, सर्प, दर्पण, दर्पण, ये पिछले वाले वर्ण के ऊपर होती है और वो भी पूर्ण वर्ण के ऊपर। कुर्सी, कुर्सी, पर्स, पर्स, मार्ग, मार्ग, चार्ट, चार्ट, वर्षा, वर्षा, पार्क, पार्क, फर्श, फर्श, खर्च, खर्च, टॉर्च, टॉर्च, मार्ग, मार्ग, जुर्माना, जुर्माना, नर्स, नर्स। ठीक है, इस तरीके से ये अपने से बाद में आने वाले पूर्ण व्यंजन के ऊपर लगाई जाती है। ग र म गर्म, गर्म गर्म, दूध दूध, पियो पियो, पर्स पर्स, से पैसे पैसे, निकाल निकाल, कर कर, बर्फ बर्फ, खरीद खरीद, लाओ लाओ, पार्क पार्क, म ए में, जाओ जाओ। ठीक है, इस तरीके से हम र रेफ की मात्रा वाले वर्णों को पढ़ते हैं।